हालो अब्रीवंग यह expansion कतु दिसकत करेंगे में क्या है टूंके बारें में हम डिसका और नहीं कि दुसंट रमोट के बारे में कि असके हैं टो हुड smart name down the document तो negotiable instrument एक written document होता है जो कि guarantee देता है payment का किसी specified amount का या या तो demand पे या तो किसी specified time पे future में ओके negotiable instrument transferable होते हैं और negotiable instrument जितने laws है related negotiable instrument के और जो उसको define करता है इट कम संडर negotiable instrument act 1881 अकॉर्डिंग to section 13 of negotiable instrument act 1881 नेगोसियबल इंस्ट्रुमेंट मिन्स अ प्रामिजनरी नोट बील अपश्चेंज और चेक ठीक है हम इसके बारे में आगे बात करेंगे है बील आप तर ऑफेे अक्षेंज और चेक ट्राइबल आ अइदर तू आडे और विए neurot मिन्स यह ब्यार जो है यहांं कि यह बहर जो यह धारक जैसे आपने सुना होगा धारग जैसे कोई किसी को चेक दिया जाए यह चेक जिसके पास भी होगा उसको भी एरर कहेंगे ठीक है ना तो यह होगे धारग तो हम लोग जो पढ़ने वाले हैं नेगोसियबल इंस्ट्रुमेंट प्रामिजनरी नोट बील ऑफ एक्षेंज चेक तो यह सेक्शन थर्टीन नेगोसियबल इंस्ट्रुमेंट एक्ट डिफाइन करता है इन सरी चीजों को आगे बढ़ते हैं एक और बात नेगोसियबल इंस्ट्रुमेंट होते क्या क्या है तो प्रामिजनरी नोट बील ऑफ एक्षेंज चेक टिवान ड्राफ ट्रेजरी बिल कमर्शियल पेपर एंड सर्टिफिकेट ऑफ डिफोजीट थार रिखर कमर्शी अपनिब्ल इंस्ट्रुमेंट और विंद नेगोसियबल इंस्ट्रुमेंट है बट इट डजन्ट अंडर नेगोसियबल इंस्ट्रुमें एक्ट 1881 और ऐसा आपको पता है कि ट्रेजरी बिल और पिल कमर्शियल पेप नोट है नेगोशियबल इंस्टुमेंट एक 1881 section 4 defines प्रोमिजनरी नोट नेगोशियबल इंस्टुमेंट का section 4 प्रोमिजनरी नोट को डिफाइन करता है कि प्रोमिजनरी नोट is an instrument in writing that promises to pay a definite sum of money from one party to another party either on demand or at a specified future date यानि प्रोमिजनरी नोट जो है वह एक ऐसा इंस्टुमेंट है writing में means लिक के देना है ओरली नहीं लिक के देना है जो कि promise करता है किसी definite sum का definite amount का एक party से एक party को दुसरे party से तेक है एक party को दुसरे party से या तो demand पे या तो फिर किसी स्पेसिफाइड future date पर अब यह प्रोमिजनरी नोट्स में होते क्या है तो यह एक सुट कंटें वर्ड प्रॉमिस मिन्स एक ऐसे पेपर यहां पर प्रॉमिस लिखा होगा ठीक है एंड प्रॉमिस टू पे मनी भी लिखा होना चाहिए ठीक है अमाउंट्स लिखे होने चाहिए एंड डेट मिन्स हम मुझे इतना पैसा अगर मुझे एक हजार उपे देना है तो मुझे लिखना होगा कि मैं एक हजार उपे इस फलाने डेट को दूंगा मिन्स अमाउंट अ अगर amount and date mentioned नहीं है या date mentioned नहीं है तो वह promisory note नहीं होगा means these are prerequisite of promisory note that it should be retained and unconditional it should contain word promise and amount and date would be mentioned इसमें दो parties होते है maker और pay यानि जो यह promisory note बना रहा है इस यह होगा maker और जो पैसा दे रहा है जिसको पैसा मिल रहा है वो होगा pay ठीक है तो जैसे currency note for example currency note तो currency note from visionary note नहीं होता क्योंकि उसमें date mention नहीं होते है promise तो होता है but date mention नहीं होता है तो इसलिए वह promisory note के category में नहीं आता है आगे बढ़ते हैं bill of exchange so what is bill of exchange the bill of exchange is an instrument in writing that contain an order to pay a definite sum of money from one party to another party either on demand okay or at a specified future date with an intermediate यह भी यह दर असल promisory note की तरह ही होता है but इसमें तीन पार्टी इंवाल्व होते है प्राविजनरी note में दो पार्टी होते हैं बट इसमें तीन होते हैं इसमें कौन को नहीं होते हैं ड्रॉवर होते हैं धोता है और पैई means जैसे ए और ए को बी से पैसे देने तो इसमें जो तीसरा आदमी होगा यह इंटरमेडियर्टियरी का काम करेगा और यह ही कहला है का ड्रॉवर और यह हो गया पैई ठीक है जिसको पैसा मिला वह पैई जो आदेश दे रहा है पैसा देने का वह पैर ड्रॉवर और जो यह सब आदे सुन रहा है इसका हो गया ड्रावी ओके फिर यह इसको पैसा दे देगा ठीक है तो यह हो गया आपका bill of exchange it should be written unconditional amount and date should be mentioned and there are three parties अब बात करते हैं हम लोग check what is check so check is a bill of exchange drawn at a specified banker and not expressed to be payable otherwise than on demand means bill of exchange होता है यह भी bill of exchange की तरही होता है means इसमें भी तीन party involved होते हैं ABC जो मैंने अब बताया तो और इसमें जो banker होता है वह specified होता है जैसे यह यह ने आपको चेक दिया SBI का तो आपका जो पैसा है आपका जो banker हो यहां पे specified हो गया और आपका जो पैसा है वो cash out SBI ही करेगी means आपका पैसा आपका अगर चेक है SBI का तो वो कोई और bank नहीं कर सकती है cash out तो यहां पे है specified banker दूसरा it is to be payable only on demand means अगर आप बैंक में नहीं जाओगे कि यह चेक को मुझे cash out करना है तो यह check cash out नहीं होगा ठीक है और यह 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 बहुत important एक feature है check का कि it is not payable otherwise than on demand and it can bounce also means to check negotiable instrument act 881 sections in define check it is a bill of exchange drawn at a specified banker and not expressed and there are various type of check like open check bearer check cross check travel check order check so general cross check तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे check के बारे में ही मैं एक वीडियो बनाऊँगा particularly और उसमें check को हम लोग अच्छे से explain करेंगे तो चेक से एक term related है मैं बता दो CTS यानि इसका full form होता है check truncation system तो यह start हुआ था भारत में 2010 में यह चेक को catch out कराने के लिए काम आता है और चेक से रिलेटेट एक term है MICR इसका full form होता है magnetic in character recognition it is a nine digit numeric code ओके एंड जिसमें it is printed at the bottom center of check entities used in check clearance यह check को clear करने में use होता है और यह exams में पूछा जाता है हमेशा हमेशा पूछा जाएगा आपको यह MICR या तो computer में पूछ देता है या तो फिर GA में तो यह बहुत important term में MICR IFAC है जैसे इंडिया financial system code it is 11 digit alphanumeric code तो आपको यह सब याद होने चाहिए कि कौन से code क्या है तो तब तक लिए इतना ही आगे की वीडियो में हम लोग कुछ और discuss करेंगे और current affairs की वीडियो में डालता होंगा तो आप उसको जरूर देखे कोई भी suggestion हो query हो doubt हो तो आप मुझे जरूर comment करके पूछ सकते हैं और कोई भी अपना suggestion मुझे दे तागी मैं यहां कोई मेरी गलती है तो आप उसको बताएं मैं उस comment करूँगा तब तक के लिए धन्यवाद thank you for watching my video share करे subscribe करे like करे thank you